हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ dollcake की रेसिपी। तो इस dollcake की खासियत ये होने वाली है गाइस कि आज हम लोग इसे बिना मोल्ड के बनाएंगे। जो अलग से dollcake के लिए टिन मिलता है उसके बिना हम लोग इसे बनाएंगे। तो चलिए ये cake बनाना शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। पूरे वीडियो में बहुत सारी छोटी-छोटी टिप्स मैंने बताई है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। और ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर ये dollcake तैयार करने के लिए हमें सबसे पहले अंदर का स्पॉन्ज या cake तैयार करना होगा। तो मैं यहाँ पर डेढ़ कप प्रीमिक्स ले लेती हूँ। तो एक कप पहले डाल दिया है, अब फिर से आधा कप प्रीमिक्स मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ये मार्केट वाला रेडीमेड प्रीमिक्स मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। डेढ़ कप का मतलब है 200 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर ये प्रीमिक्स यूज़ किया है आधा किलो का cake बनाने के लिए। और इसमें मैंने तीन चम्मच ये ऑयल भी डाल दिया है। आप चाहे तो दो टेबलस्पून तेल भी इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर हम लोग इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर थ्री फोर्थ कप पानी यूज़ करके मैंने इस तरह से cake का बैटर तैयार कर लिया है। ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। यहाँ पर वनीला फ्लेवर का ये मैं cake बना रही हूँ, इसलिए हाफ टी स्पून के करीब मैंने वनीला एसेंस भी इसमें डाल दिया है। हल्के हाथ से इसे मिला लेंगे। देख लीजिए बैटर बिल्कुल तैयार है। तो आज हम लोग जो यहाँ पर dollcake बना रहे हैं उसे सिंपल से हम लोग यहाँ पर स्टील के डब्बे में बनाएंगे, बिना किसी मोल्ड या जो dollcake बनाने के लिए एक अलग से टिन मिलता है उसका यूज़ किए हुए हम लोग आज सिंपल से स्टील के डब्बे में ये cake बनाएंगे। इसका जो डायमीटर है वो पाँच इंच का ये डब्बा है स्टील का, लेकिन हाइट अच्छी होने के कारण मैंने इसे लिया है। इसे तेल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। अंदर से मैंने बटर पेपर भी डाल दिया है। चलिए इसमें सारा ये cake का बैटर मैं डाल देती हूँ। आपको सिर्फ हाइटेड टिन लेना है गाइस यहाँ पर, तो आपका cake एकदम परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर ये बैटर मैंने इसमें डाल दिया है। तीन से चार बार आपको इसे इस तरह से टैप करना है ताकि जो एक्स्ट्रा एयर है वो निकल जाए। इस cake को आज हम लोग कुकर में bake करेंगे। तो कुकर दस मिनट पहले ही मैंने लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। इसमें नीचे एक स्टील का स्टैंड रख दिया है और इसके ऊपर cake टिन। cake bake करने के लिए आप किसी भी तरह के मोटे तले वाले बर्तन का यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो कढ़ाई या कुकर। तो यहाँ पर आप कुकर का ढक्कन लगाकर हम लोग इसे लो फ्लेम पर ही पैंतीस से चालीस मिनट तक bake कर लेंगे। तो पूरे पैंतीस मिनट कंप्लीट यहाँ पर हो चुके हैं गाइस। यहाँ पर कुकर की रबर की रिंग और सीटी आपको निकाल कर रखनी है। देख लीजिए बहुत ही बढ़िया से हमारा cake यहाँ पर फूल चुका है, अच्छी तरह से ये राइस हो चुका है। तो चलिए यहाँ पर टूथपिक मैं इसमें डालकर देख लेती हूँ। पूरे पैंतीस मिनट मुझे यहाँ पर ये cake bake करने के लिए लगे हैं। टूथपिक क्लियर आ रही है, इसका मतलब है हमारा cake पूरी तरह से अंदर तक bake हुआ है अच्छे से। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर cake को पूरी तरह से ठंडा होने देते हैं। इसके बाद हम लोग इसे डेकोरेट करेंगे। तो पूरी तरह से cake ठंडा होने के बाद ही आपको इसे डिमोल्ड करना है।
इस तरह से देख लीजिए कितनी अच्छी सी हाइट मिली है हमारे cake को। और आधा किलो का हम लोग ये dollcake बना रहे हैं। वैसे तो बेकरी में एक किलो से ही ये बेकरी का ये जो dollcake है वो मिलते हैं, लेकिन आज हम लोग आधा किलो से ये बनाएंगे। यहाँ पर नीचे का जो बटर पेपर है उसे भी मैंने निकाल लिया है। तो यहाँ पर इसके लेयर्स मैं कट करके लेती हूँ। चाहे तो आप यहाँ पर चाकू का या जो धागा है उसका भी इस्तेमाल इसे कट करने के लिए कर सकते हैं। तो इसके चार लेयर्स हम लोग आज कट करेंगे, क्योंकि ज़्यादा लेयर कट करने से हमारे cake को अच्छी सी हाइट मिलेगी। देख लीजिए बहुत ही बढ़िया से हमारा ये स्पॉन्ज तैयार हुआ है। नीचे थोड़ा सा Whipped cream लगा लेंगे। Whipped cream की डिटेल रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पर इसे सोक करने के लिए हमने शुगर सिरप तैयार कर लिया है। दो चम्मच चीनी में मैंने एक चौथाई कप पानी डाल दिया है और थोड़ा सा वेनिला एसेंस भी हमारा शुगर सिरप तैयार हो जाता है। और बस शुगर सिरप डालने के बाद उसके ऊपर Whipped cream लगाकर हम लोग इसे इस तरह से पैलेट से स्प्रेड कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर पाइनएप्पल या स्ट्रॉबेरी या अलग किसी फ्लेवर का cake बना रहे हैं तो Whipped cream के ऊपर आप लोग उस तरह का क्रश भी डाल सकते हैं। आज हम लोग एकदम प्लेन वेनिला फ्लेवर का cake बना रहे हैं, इसलिए मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ। दूसरी लेयर रखकर भी मैंने सेम वही प्रोसेस रिपीट किया है। ये आपको तब तक करना है जब तक आपके लेयर्स ख़त्म नहीं हो जाते। तो यहाँ पर लास्ट जो लेयर है, चौथी वाली लेयर, वो मैंने ऊपर रख दी है। उसके ऊपर थोड़ा सा जो डोम शेप आया है उसे मैंने कट कर लिया है। और बस शुगर सिरप डाल देंगे, थोड़ी सी Whipped cream लगा लेंगे और बस उसके ऊपर जो डोम शेप आया है ना उसे भी हमें रखना है। तो dollcake बना रहे हैं इसलिए इस तरह की एक doll मैंने ली है। इसकी हाइट कितनी है वो आपको देखनी है और बीच में सेंटर में आपको इस तरह से एक निशान लगाना है चाकू की हेल्प से और उसमें हमें ये doll इस तरह से फंसा कर देखनी है। देख लीजिए, ये doll आपको किसी भी तरह के टॉय शॉप में मिल जाती है, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। स्पेशली dollcake बनाने के लिए अलग तरह की स्टिक वाली डॉल्स भी मिलती है। तो यहाँ पर अब मैंने doll फिर से निकाल दी है। अब हम लोग इसे पूरी तरह से Whipped cream से कवर कर लेंगे। अब बस Whipped cream पूरी तरह से लगाने के बाद पैलेट की हेल्प से या स्क्रैपर की हेल्प से आप इसे इस तरह से फिनिशिंग दे सकते हैं या आइसिंग कर सकते हैं। तो हमारा cake यहाँ पर पूरी तरह से Whipped cream से कवर हो चुका है। अब मैं इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। तो जब तक हमने हमारा cake फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया है तब तक हम लोग यहाँ पर ऊपर की जो आइसिंग है, डेकोरेशन है, उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो Whipped cream है उसमें मैंने पिंक कलर थोड़ा सा डाल दिया है। अब ये कलर क्रीम तैयार है, तो आपको जिस भी कलर में ये क्रीम चाहिए उस तरह की कलर की शेड आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये कलर क्रीम बना सकते हैं। पूरे 20 मिनट के बाद हमारा जो cake है उसे मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अच्छी तरह से अब ये सेट भी हो चुका है। तो जो Whipped cream थी पिंक कलर वाली उसे मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है और वन एम नंबर का नोज़ल भी मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पर बस हमें छोटे-छोटे स्टार्स या जो रोज़ Flowers है उसे बनाना है।
आपको जिस भी तरह की डिज़ाइन पसंद है उस तरह का नोज़ल आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आप छोटी सी इस तरह की एक चकली बना लीजिए, आपका रोज़ फ्लावर तैयार हो जाता है। देख लीजिए नोज़ल को आपको किस तरह से पकड़ना है और घुमाना है। देखिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत से हमारे छोटे-छोटे रोज़ फ्लावर्स यहाँ पर तैयार हो चुके हैं। अब हमें पूरे cake को ऊपर तक इसी डिज़ाइन से कवर करना है। या जो doll का ड्रेस है उसे आपको तैयार करना है। जो doll है वो आपको सबसे लास्ट में इसमें फंसानी है, तब तक आप ऊपर तक इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। सेम डिज़ाइन मैं यहाँ पर बना देती हूँ। तो doll का ड्रेस यहाँ पर नीचे की साइड से बनकर तैयार है। अब लास्ट में डिज़ाइन तैयार होने के बाद हम लोग ऊपर जो हमने निशान बनाया था चाकू की हेल्प से, उसके अंदर सिर्फ हमें ये जो doll है उसे इस तरह से फंसा देना है। और जो नीचे थोड़े से गैप्स है वहाँ पर भी हमें इस तरह से ये डिज़ाइन बनानी है। देख लीजिए बहुत ही खूबसूरत सा हमारा ये doll का फ्रॉक नीचे की साइड से तैयार है। अब जो ऊपर की साइड है, चेस्ट की साइड, वहाँ पर हमें दूसरा नोज़ल यूज़ करना है। तो ऊपर की डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो एकदम छोटा वाला स्टार नोज़ल आता है उसका यूज़ किया है और पाइपिंग बैग में पिंक कलर की क्रीम भी मैंने भर दी है। तो अब ऊपर की तरफ एकदम आपको डॉट्स इस तरह से नहीं देने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर इस तरह से बॉर्डर बनानी है या आउटलाइन बनानी है, उसके बाद ही आप अंदर ये जो डॉट्स है या स्टार्स है वो बना सकते हैं, क्योंकि इससे आपका जो cake है उसे फिनिशिंग अच्छी आती है और वो दिखने में भी खूबसूरत लगता है। तो आउटलाइन बनाने के बाद अंदर मैंने पूरी तरह से छोटे-छोटे स्टार्स यहाँ पर बना लिए हैं। आगे की साइड यहाँ पर कवर हो चुकी है। अब पीछे की साइड में भी हम लोग इसी तरह से स्टार्स बना लेंगे। तो यहाँ पर जो हाथ के जॉइंट्स होते हैं गाइस, उसे आपको बिल्कुल भी खुला नहीं छोड़ना है, उसके ऊपर ही आपको डिज़ाइन बनानी है, तभी ये दिखने में खूबसूरत लगेगी। तो doll का ड्रेस तो हमारा पूरी तरह से बनकर तैयार है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और ज़्यादा डेकोरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ ब्लू कलर के शुगर बॉल्स ले लिए हैं, इसे हम लोग इस तरह से लगा लेंगे। आपको जिस भी तरह से doll को डेकोरेट करना है गाइस, आप लोग कर सकते हैं अपनी चॉइस के अनुसार। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो वेस्ट एरिया था या कमर का पोर्शन है, वहाँ पर मैंने इस तरह से एक बेल्ट बना दिया है और जो नीचे के साइड से फ्लावर है वहाँ पर भी इस तरह से ये शुगर बॉल्स मैंने लगा दिए हैं। और ऊपर नेक की साइड पर मैंने जो गोल्डन कलर में स्प्रिंकल्स आते हैं वो भी लगा दिए हैं। इससे ये cake हमारा बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो हमारा cake आज यहाँ पर पूरे पिंक कलर में तैयार हुआ है। अगर हमें इसे शेडिंग में बनाना है तो आपको उसके लिए बहुत ही सीक्रेट टिप मैं आपको बताती हूँ, अगर आपको शेडिंग में ये फ्रॉक बनाना है, आपको क्या करना है, ये जो स्प्रे कलर आते हैं गाइस, उसे सिर्फ इस तरह से इसके ऊपर स्प्रे करना है। जहाँ पर भी आपको लाइट कलर चाहिए, डार्क कलर चाहिए, तो इससे आपका एक ही बार में ये cake डेकोरेट होकर तैयार हो जाता है।
और इसके लिए आपको Whipped cream को अलग-अलग तरह से कलर करना भी नहीं पड़ेगा, एक ही तरह से इस ड्रेस को तैयार कर लीजिए और बाद में इस तरह से शेडिंग कर लीजिए।
तो है ना dollcake घर पर बनाना बहुत आसान। इसे हमने आज बिना केक मोल्ड के एक स्टील के डब्बे में बनाया था। बहुत ही खूबसूरत से हमारा ये dollcake बनकर तैयार है। तो एक बार इस तरह से ये dollcake घर पर ज़रूर बनाइए, आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अच्छी लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।